कहा जाता है कि उत्राखंड के जोशी मट में भगवान नर्सिंग का एक हजारों साल पुराना मंदिर है उसके अंदर जो भगवान की प्रतिमा अस्थापित है उसका एक हाथ समय के साथ पतला होता जा रहा है पतला होकर वो अभी सिर्फ सुई के अकार का बच गया है जब यह हाथ तूटकर गिर जाएगा नर और नरायन परवत आपस में मिल जाएंगे और बद्री ना धाम जाने के सारे रास्ते बंद हो जाएंगे और फिर भगवान लोग को दशन देंगे भविश्य बद्री के रूप में और भविश्य बद्री धाम को ही लोग अपने सबसे बड़ा तीस मान कर पूझेंगे